वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल तो आज के वीडियो में आपको बताया जाएगा कि स्वेसी बॉड ने अपना सेशन टूथाउजन 24 and 25 के board exams के लिए अपने syllabus को fully change कर दिया है तो इस वीडियो का आपें तक देखें और क्या कुछ changes हुए है इसके बारे में आपको आज काफी detail में बताया जाएंगे देखो जैसा कि आप सभी बत्चों को पता होगा या अगर आपको नहीं पता है कि स्वेसी बॉड ने अपने NCRT के books को change किया है जो भी आपकी NCRT के book आती थी उसको पिछले साल सिवेसी बॉड ने कहलो एक revised book new book launch किया जिसमें कुछ एक parts को cut कर दिया गया कुछ एक chapters को, कु English की बात कर लो, Hindi की बात कर लो, जो भी आपके subjects हैं, सभी subjects में एक new NCRT book launch की गई, और new NCRT book जो आपकी है, आपके जो ये new NCRT book है, जो ये launch हुई, new NCRT book, ये पूरी की पूरी, कहलो आपके new syllabus के recording है, new revised syllabus के recording है, जो आपका नया syllabus आया है, चाहे 2023 and 2024 वाले students के लिए रहा, चा अभी तक board का ये official notice है, कि जो पिछले साल का syllabus था, वही आपके इस बार का syllabus है, तो syllabus में कोई major changes नहीं है, बस आपके book बदल गई है, तो अगर आपको नहीं पता है, कि आपके पास अगर NCRT की पूरानी वाल किताब है, ये अगर आपके पास old NCRT book है, और आपको नहीं पता ह है, कि क्या कुछ हमें नहीं पढ़ना चाहिए, चाहे maths और फिर science, तो उनके detailed videos में बनाया रखे हैं, आपके latest syllabus के recording, कि आपको NCRT से कौन से chapters, कौन से exercise नहीं पढ़ने है, maths and science में, उन वीडियो का link आपको वीडियो का description में दिया गया है, आप जाकर कि वहाँ देख सकते हैं, साथी साथ अगर वीडियो अच्छा लगा है, तो मैं दोस्तों के साथ share करना ना बोले, thank you, तो आपको अगर अभी भी कोई भी confusion हो, आपको नहीं पता है, कि आपको old NCRT में क्या कुछ नहीं पालना है, तो उसका link वीडियो का description में है, आप उन वीडियो को जरूर देखे है Maths and Science, इन दोनों वीडियो का link में वीडियो का description में दे रखा है, जिनमें आपको काफी डीटेल में इनके syllabus बताए गए है, thank you